जब मैं ये बात करता हूँ कि आपने अपनी सारी एक्टिविटीज़ का, अपने परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड रखना है, साथ आपको ये भी रिकॉर्ड रखना है कि आपके कंपेटिटर्स क्या कर रहे हैं। तो आप कंपेटिटर्स को भी मॉनिटर करें कि वो किस तरह से आपको बीट करने की कोशिश कर रहे हैं और आपने उनको किस तरह से बीट करना है। तो एक चीज़ आपको याद होगी, आ, मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि गूगल में सिर्फ दस रिजल्ट्स आते हैं। इन दस रिजल्ट्स में अगर आपने जगह लेनी है तो आपने किसी एक को नीचे पुश करना है तो फिर खुद ऊपर आना है। अगर आप नंबर वन पे नहीं है तो आप आपको नंबर वन पे आने के लिए नंबर वन को नीचे करना पड़ेगा। नंबर वन नंबर टू पे आएगा, नंबर टू नंबर थ्री पे जाएगा, नंबर थ्री नंबर फोर पे जाएगा, और हो सकता है कि नंबर फाइव नीचे चला जाए या वो टॉप पेज से निकल जाए। तो यही सर्वाइवल की गेम है। आप आ, अपना अपनी कीवर्ड की आप जो है वो रैंकिंग मेंटेन करें या कोई और अपने कीवर्ड की रैंकिंग मेंटेन करना चाहता है तो वो आपको बीट करेगा, आप उसको बीट करेंगे। तो seo में तो यही चलता है। ऐसा नहीं है कि आप seo कर रहे हैं, सब seo कर रहे हैं, वो भी नंबर वन पे हैं, आप भी नंबर वन पे हैं। नो। तो मेक श्योर ये करें कि आपने जिसको बीट करना है उसके ऊपर नज़र भी रखें। नज़र रखने के लिए अगेन आप क्या कर सकते हैं, आप वही टूल यूज़ कर सकते हैं जिसमें आप कंपटीशन, उसकी रैंकिंग, उसकी मॉनिटरिंग, उसका कंटेंट कौन सा नया आ रहा है, उसके कीवर्ड कौन से यूज़ हो रहे हैं, जो चीज़ आप अपनी वेबसाइट के लिए मॉनिटर करते हैं आप वो उनकी भी मॉनिटर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि वो कितने नए पेजेस क्रिएट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं कि वो किन कीवर्ड्स के ऊपर ऑप्टिमाइज़ कर रहे हैं। जिस तरह से seo को एक के साथ मैंने आपको बताया था कि आप अपने पेज का ऑडिट करते हैं, आप उनके पेज का भी ऑडिट करेंगे कि भाई इन्होंने ये पेजेस बनाए, किस तरह से उन्होंने टाइटल बनाया, किस तरह से उन्होंने कंटेंट में डेंसिटी मेंटेन की है, किस तरह से हेडिंग्स बनाई हैं, किस तरह से लेआउट बनाया है, कंटेंट कितना लंबा है, इमेजेस कैसे हैं, पेज की स्पीड क्या है, ये सब चीज़ें पब्लिक इन्फॉर्मेशन होती है, आप किसी भी वेबसाइट के ऊपर चेक कर सकते हैं। तो ना सिर्फ आप अपनी वेबसाइट के ऊपर ये चेक करेंगे, आप अपने कंपेटिटर को भी देखेंगे कि वो कौन से नए आइडियाज़ लेकर आ रहे हैं, वो कैसे आपको बीट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आप भी थोड़ा सा ये कंपटीशन को अगर आप अपने विजिलेंस मोड में रहेंगे तो आपको इससे ये फ़ायदा होगा कि आप कोई चीज़ ऐसी मिस नहीं करेंगे जो शायद आपके कंपेटिटर कर रहे हों और आप ना कर रहे हों, बल्कि आपको इससे ये ज़रूर फ़ायदा होगा कि आप ये देख सकेंगे कि वो क्या कर रहे हैं और आपको एक्स्ट्रा क्या करना है जो वो नहीं कर पा रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर वो वो भी आ, सारी ऑन पेज बड़ी अच्छी करते हैं, आप भी ऑन पेज बड़ी अच्छी करते हैं, तो आप लोग बराबर हुए गूगल की नज़र में, क्योंकि गूगल उनको भी रैंक करने की कोशिश करेगा, आपको भी रैंक करने की कोशिश करेगा। डिफ्रेंशिएशन कहाँ पे आएगी? वो डिफ्रेंशिएशन आएगी जहाँ पर बेसिकली आप वो काम करेंगे जो वो नहीं कर पा रहे हैं और वो भी करेंगे जो वो ऑलरेडी कर रहे हैं, वो आप भी करेंगे, ताकि आप उनसे ज़्यादा करें, अच्छा करें और उनको बीट करने की कोशिश करें।
इसमें सबसे ज़्यादा जो चीज़ें मेन आती हैं वो अगेन वेबसाइट के ऊपर बात आ सकती है कि उनका वेबसाइट अच्छा नहीं है, उनका स्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, उनका लेआउट अच्छा नहीं है, स्पीड अच्छी नहीं है, या वो कंटेंट ही नहीं क्रिएट कर पा रहे हैं। तो आप अपने रिसोर्सेज लगाएंगे उन सारी चीज़ों के ऊपर जो आपके कंपेटिटर लगा रहे हैं, क्योंकि हमने उनको बीट करना है। ये याद रखिएगा कि अगर आपने गूगल में रैंक करना है तो किसी को बीट करना है तो आपने रैंक करना है, अदरवाइज़ हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। उनको बीट करने के लिए वो सब तो करना ही है जो वो कर रहे हैं, लेकिन फिर वो भी करना है जो वो नहीं कर पा रहे या जो उन जिनका उनको पता भी नहीं है। तो आपको अपने से ज़्यादा उनको स्टडी करना है। उनको स्टडी करने के बाद जो आपको नॉलेज मिलेगा, जब आप दस लोगों को टॉप टेन को स्टडी करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि वो टॉप टेन क्यों हैं, वो क्यों नंबर वन पे रैंक कर रहा है, क्यों कोई नंबर टू पे क्यों रैंक कर रहा है, वो ऐसी क्या चीज़ें उन्होंने की, ऐसी कौन सी टेक्निक्स उन्होंने यूज़ की जिसके तहत वो number one, number two, number three या टॉप टेन में फॉल करते हैं। तो आपने वो सब चीज़ें भी करनी है, लेकिन सिर्फ वही नहीं करनी, क्योंकि अगर आप उनको कॉपी पेस्ट करेंगे तो आप उनको कभी बीट नहीं कर सकेंगे। उनको बीट करने के लिए आपको उनसे भी अच्छा होना है। तो आप बेसिकली उनसे इंस्पिरेशन लें, देखें वो क्या करते हैं। जब आप ये देख लेंगे कि वो क्या करते हैं, आप वो भी करेंगे और फिर वो भी करेंगे जो वो नहीं कर पा रहे थे। इससे क्या होगा कि आपका एक उनके ऊपर एक एज होगा, आप ज़्यादा बेहतर काम करेंगे और गूगल आपको इसका रिवॉर्ड करेगा और अल्टीमेटली आप उनको बीट कर सकेंगे।